Hello friends, Kajal's kitchen club में आपका स्वागत है।
आज मैं बना रही हूँ sev tamatar ki sabji. बहुत बार ऐसा होता है कि sev tamatar ki sabji खाने का मन करे तो हम ढाबे पे जाते हैं, क्योंकि ढाबे की sev tamatar ki sabji बहुत ही टेस्टी होती है। लेकिन अब आपको ढाबे पे जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम बिल्कुल dhaba style टेस्टी ऐसी sev tamatar ki sabji घर पे ही बनाने वाले हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चलो इसे जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं।
और हाँ, मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा।
मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और उसके सामने वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, यानी कि मेरी नई रेसिपी की अपडेट आपके मोबाइल में सबसे पहले आ जाए। सब्सक्राइब बटन रेड नहीं है तो ऑलरेडी आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो उसे बार-बार करने की ज़रूरत नहीं है। Sev tamatar ki sabji बनाने के लिए गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई रख दी है और उसमें मैं तीन बड़े चम्मच जितना तेल डाल देती हूँ। Sev tamatar ki sabji में तेल थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है, तो तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आधी चम्मच जितनी राई। राई को पहले हम अच्छे से क्रैकल होने देंगे और अब हम इसमें डालेंगे जीरा। तो यहाँ पे मैंने आधी चम्मच जितना जीरा लिया है तो उसे भी मैं डाल देती हूँ। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट बना ली है। जब भी, भी आप कोई सब्जी बना रहे हो तो उसमें आप लहसुन, अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट फ्रेश ही ले, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने यहाँ पे इसे सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब मैं इसके अंदर एक चौथाई चम्मच जितनी हींग डाल देती हूँ और आधी चम्मच जितनी हल्दी। इसे भी मैं मिक्स कर लेती हूँ इस तरीके से। अब मैंने यहाँ पे एक बड़ी साइज़ का टमाटर लिया है और उसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। छोटे टुकड़ों में कट करने से क्या होगा कि ये जल्दी से पिघल जाएंगे। तो इसे भी मैं मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से इस तरीके से देखिए। तो यहाँ पे मैंने टमाटर को आधे मिनट के लिए ऐसे ही पकने दिया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने लेके उसका छिलका निकाल के उसे कद्दूकस कर लिया है। आप चाहो तो इसकी प्यूरे भी बना सकते हो। तो अब मैं इसे भी इसके अंदर डाल देती हूँ और इस प्यूरी को भी मैं इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो बाकी बचे हुए मसाले भी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी चम्मच जितना धनिया और जीरे का पाउडर लिया है तो उसे भी मैं डाल देती हूँ। और उसी के साथ मैंने यहाँ पे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, उसे भी डाल देती हूँ। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। दोनों मसाले को हम सब्जी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसके अंदर पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने आधा ग्लास पानी ऐड किया है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। अब हम इसे मिक्स करने के बाद इस कढ़ाई को हम कवर करके मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे इस तरीके से।
दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो आप देखिए कि हमारी सब्जी अच्छे से पकी है, यानी कि जो हमारे टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दही। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच जितना दही लिया है और उसे मैंने अच्छे से फेंट लिया है। एक बात का आप ध्यान रखें कि यहाँ पे हमें दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं लेना है। जो आपके पास खट्टा दही हो तो आप उसकी जगह पे घर की फ्रेश मलाई भी डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे एक छोटी चम्मच जितना गरम मसाला डाल देती हूँ और उसी के साथ मैंने यहाँ पे दो छोटी चम्मच जितनी चीनी ली है। चीनी से हमारी सब्जी स्वीट नहीं होगी, लेकिन जो हमारी सब्जी में खट्टापन है उसे बहुत ही अच्छे से मेंटेन करेगा। फिर भी आपको नहीं पसंद है तो आप चीनी को स्किप भी कर सकते हो। तो अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक। तो टेस्ट के हिसाब से हम नमक डाल देंगे। और अब बस इस सब्जी को हम वापस से मीडियम फ्लेम पे कवर करके तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। सब्जी हमारी पक रही है तब तक हम सेव देख लेते हैं। तो sev tamatar ki sabji में हमें कैसी सेव यूज़ करनी चाहिए, तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में बहुत ही छोटी साइज़ की जो सेव आती है वो ली है। इस सेव का बिल्कुल भी सब्जी में यूज़ ना करना, क्योंकि ये सेव जल्दी से पिघल जाती है तो हमारी सब्जी बहुत ही जल्दी से सौगी हो जाती है और उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है। दूसरे बाउल में मैंने थोड़ी सी बड़ी साइज़ की सेव ली है। ये सेव या फिर इससे भी मोटी साइज़ की जो सेव आती है उसका आप यूज़ कर सकते हो। ये सेव जो है वो हमारी सब्जी में जल्दी से पिघलेगी नहीं और हमारी सब्जी का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो सेव का सिलेक्शन आप अच्छे से कीजिएगा। चार मिनट हो चुकी है तो अब हम चेक कर लेते हैं। वाव, बहुत ही अच्छे से हमारी सब्जी पक चुकी है और उसमें से बहुत ही अच्छे से तेल भी छूटने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच जितनी कसूरी मेथी ली है। कसूरी मेथी का टेस्ट इस सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। और अब बारी है सेव डालने की। तो मैं आपको बता दूं कि अब मैंने गैस को बंद कर दिया है, क्योंकि हमारी सब्जी बहुत ही गर्म है। तो गैस को बंद करने के बाद ही आप इसके अंदर सेव डालिएगा। तो मैंने जो मोटी वाली सेव ली थी वो मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। तो यहाँ पे आप सेव की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एक बॉल जितनी सेव ली है। तो यहाँ पे मैं सेव डालने के बाद इस सब्जी को हम तुरंत खाएं तो भी उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप देखिए ये सेव जल्दी से हमारी सब्जी में पिघल नहीं रही है। तो यही सेव आप लीजिएगा, बहुत छोटी वाली सेव का यूज़ ना कीजिएगा। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो मैं ऊपर से थोड़े से धनिए के पत्ते डाल देती हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्जी बनके तैयार है। आप इसे पराठे, रोटी या पूरी के साथ खा सकते हो। ये सच में बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल dhaba style sabji बनके तैयार हुई है। तो चलो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स लीजिए, बिल्कुल dhaba style टेस्टी और जल्दी बन जाने वाली ऐसी हमारी sev tamatar ki sabji बनके तैयार है। आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और आपकी सब्जी कैसी बनी वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और हाँ, मेरा वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करना। मेरी चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।